दोस्तों अगर आपको भी महिंदर सिंग धौनी की ये पारी पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करना न भूलें और कॉमेंट बॉक्स में अगर आपको भी लगता है कि धौनी में अभी काफी किरकेट बाग किये है और धौनी अभी क्रिकेट के बाद सा बरकरार हैं तो कॉमेंट बॉक्स में धौनी not over yet लिखना बिलकुल न भूलें हम आपको बता रहें कि आज महिंदर सिंग धौनी ने जो कमाल किया वो वाकई में लाजवाब था एक समय चिन्नई मैच हारता हुआ नजर आ रहा था लेकिन तब ही सब को भोचक्का करते हुए महिंदर सिंग धौनी मैदान में उत्रे सभी उम्मीद कर रहे थे कि रवेंद जटे जा मैदान में आएंगे क्योंकि तेज तरार पारी खेलने की चिन्नई की तरफ से जरूरती लेकिन तब ही महिंदर सिंग धौनी मैदान में आए और पहली गैंद पर वो बिलकुल पूरी तरीके से चूप गए जिसके बाद और सालोचा को उस पर तेर हो गए लेकिन अगली ही गैंद पर महिंदर सिंग धौनी ने सांदार छक्का जड़कर कर चिन्नई को मैच मापस ला दिया चिन्नई को एक समय आठ गैंदों मोनने सरंगे दरकार थी और महिंदर सिंग धौनी ने अपनी धुहाधार पारी खेल कर अगर आप कोई महिंदर सिंग धौनी की पारी पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें और कॉमेंट बॉक्स में अगर आप भी मानते हैं कि महिंदर सिंग धौनी का किर्केट कैरियर अभी ओबर नहीं हुआ और उनमें अभी काफी क्रकेट बाकी है तो कुमेंट बॉक्स में धौनी not over yet लिखना बिलकुल ना भूलें क्योंकि हम सब ही मानते हैं कि अभी धौनी में काफी क्रकेट बाकी है और धौनी अभी काफी लंबे समय तक चिन्ने की क्रिकेट टीम से खेल सकते हैं अगर आप भी धौनी के फैन है तो इस वीडियो को लाइक करना बिलकुल ना भूलें